मैं आपको नॉर्मल desktop के बारे में बताऊंगा कि आप desktop क्या होता है हमारा। Desktop का पर्पस क्या है और हम desktop पे कैसे कंटेंट को रख सकते हैं, कैसे ओपन करते हैं, क्या चीज़ है। सबसे पहले हमारे desktop का काम है चीज़ों को प्रेजेंट करना। जैसे हम कुछ भी आइकन रख सकते हैं desktop पे, कुछ भी वीडियोस हम बना के उसमें रख सकते हैं। जैसे हमने राइट क्लिक करके उसको ऊपर जाएंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आता है, राइट क्लिक के ऑप्शन आते हैं आइकन्स के view, large view, medium view, small view, then auto arrange icon and align icon to grid, show desktop icon. ठीक है, अगर आप इस पर अनटिक करेंगे तो desktop के आइकन शो नहीं होंगे, अगर अनटिक है तब शो नहीं होंगे, अगर टिक करेंगे तो आइकन शो होंगे। जैसे मैंने इसके ऊपर अनटिक कर दिया तो desktop का आइकन एक जो है चला गया। देन री desktop पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो आइकन था वो आ गया हमारा। अब बेसिक ये है कि हम इसका क्या क्या यूज़ है और यहाँ पे कैसे हम अपने आइकन्स जो सेट कर सकते हैं, कैसे हम अपनी फ़ाइल को ओपन करते हैं जो desktop पे ओपन होगी। तो हमें बेसिक से स्टार्ट करना है। तो जैसे हमने यहाँ पे अपने इस desktop पे आइकन लेके आने हैं, दिस पीसी का, रिसाइकल बिन, कंट्रोल पैनल, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट तो वो आइकन आते हैं, पर कुछ आइकन जो बाय डिफ़ॉल्ट नहीं होते हैं, कुछ को हमें खुद सेट करना पड़ता है। तो उसके लिए हम यहाँ पे पर्सनलाइज में जाएंगे। पर्सनलाइज में जाने के बाद हम यहाँ पे थीम पे जाएंगे, देन desktop icon सेटिंग। तो हम यहाँ से इस पर टिक लगा देंगे। जैसे computer का आइकन हमें चाहिए, रिसाइकल बिन का हमें आइकन चाहिए, यूज़र प्रोफाइल का चाहिए, नेटवर्क का चाहिए और कंट्रोल पैनल का चाहिए। तो देन अप्लाई करेंगे और ओके कर देंगे। तो हमारे जो आइकन है वो यहाँ पे आज शो हो जाएंगे। अब हम इन आइकन्स का साइज़ जो है बड़ा छोटा कर सकते हैं। जैसे लार्ज आइकन करेंगे तो लार्ज आइकन में शो होंगे, इनका साइज़ बढ़ जाएगा। अगर मीडियम करेंगे तो मीडियम में आ जाएगा, देन इनको स्मॉल करेंगे तो स्मॉल में आ जाएगा। इनको आप खुद अरेंज करेंगे तो खुद अरेंज भी कर सकते हो। जैसे अब मैंने इसको यहाँ पे रखा हुआ है, इसको मैंने यहाँ पे रख दिया। अगर हमें इनको ऑटो अरेंज करवाना है तो हमें ऑटो अरेंज पे क्लिक कर देना है, तो ये ऑटोमेटिक अरेंज होंगे। आप इनको कहीं और नहीं ले जा सकते, जहाँ पे इन्होंने ऑटोमेटिक स्पेस होगा वहीं पे ये सेट हो जाएंगे। तो इसको हम ऑटो अरेंज आइकन कहते हैं। अब सेकंड है कि ये थर्ड जो शॉर्ट आइटम है, इससे हम क्या करते हैं, अपने आइकन्स को शॉर्ट करते हैं कि हम बाई नेम से इसको शॉर्ट कर सकते हैं, साइज से, आइटम टाइप से और डेट मॉडिफाइड से। नेम से ये होगा कि वो असेंडिंग ऑर्डर में चलेंगे, जैसे ए टू जेड, जैसे ए से जो भी नाम होगा वो सबसे पहले ऊपर आ जाएगा। दूसरा, हम इसको अरेंज कर सकते हैं साइज़ के हिसाब से, जिसका साइज़ सबसे ज़्यादा होगा वो सबसे टॉप पे आएगा, जिसका साइज़ कम होगा वो सबसे नीचे आ जाएगा। उसके बाद हम इसको आइटम टाइप से भी कर सकते हैं। जैसे आइटम में जो जो आइटम हमें चाहे ज़रूरी होती है, जो आइटम हमारे लिए अच्छी होती है वो पर सबसे ऊपर आ जाती है। जैसे दिस पीसी का आइकन जो है वो आइटम टाइप में आज आके ऊपर आ जाएगा।
तीसरा है हमारा रिफ़्रेश का desktop पे। रिफ़्रेश करने से हमारी चीज़ें जो है रिफ़्रेश हो जाती हैं, जो इनको हम रिफ़्रेश करते हैं। उसके बाद हम इसके ऊपर चलेंगे, हम न्यू पे क्लिक करेंगे तो न्यू से आप इसमें कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे आपको न्यू फोल्डर क्रिएट करना है तो न्यू पे जाके आप न्यू फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। आप कुछ भी नाम दे सकते हैं इस फोल्डर को। जैसे डेमो मैंने नाम दे दिया था, एक नया था फोल्डर फोल्डर क्रिएट हो गया। आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं। जैसे आपको इसमें कुछ भी डालना है तो आप, जैसे आपने नई एक्सेल फाइल बना ली या वर्ड फाइल बना ली, वो आप इसमें रख सकते हैं। आप यहीं से न्यू फोल्डर से ही आप एक्सेल फाइल्स को क्रिएट कर सकते हैं, टेक्स्ट फाइल को क्रिएट कर सकते हैं, जिप फाइल्स क्रिएट कर सकते हैं। ये थे desktop के फीचर्स। आप मल्टी यूज़ के लिए आप desktop विंडो टेन में एक और फीचर है कि आप एक ही desktop के साथ बहुत सारे desktop ओपन कर सकते हैं। जैसे आपने इसके ऊपर क्लिक कर दिया तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा न्यू desktop का। तो न्यू desktop के ऊपर आप काम कर सकते हो। जैसे इस पर कुछ भी नहीं, आपने जो ओपन नहीं किया होगा, जैसे मान लो मैंने इस पर ओपन कर लिया है मोजिला, इस पर मैंने मोजिला ओपन किया हुआ एक सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर के ओपन होने के बाद हम इसी पे अगर मान लो मेरे को कोई और desktop चाहिए जिस पे मोजिला नहीं हो, मैं कुछ और काम करना चाहता हूँ, तो आप यहाँ से जाके desktop व्यू से आप इसमें एक और desktop क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पे गए तो ये आपका desktop खाली शो होगा। एक desktop पे आपका कंटेंट खुला हुआ है पर एक पे आपका कुछ भी नहीं है। तो ये था desktop के फीचर्स। इसमें आप बहुत सारे फीचर्स हैं जो आप इसमें यूज़ कर सकते हो। जैसे आपकी कोई भी कंटेंट फाइल है जो desktop पे ओपन होती है हमारे। ये थे डेस्कटॉप्स के फीचर, desktop के फीचर। आप इन इन्हीं फीचर्स के साथ desktop को एडजस्ट कर सकते हैं। desktop का आप रेजोल्यूशन यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं desktop सेटिंग से। आप यहाँ से इसका रेजोल्यूशन कम ज़्यादा कर सकते हैं। और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जिनको हम desktop से कम ज़्यादा करके उन पे काम कर सकते हैं। जैसे वन थ्री सिक्सटी रेजोल्यूशन है, इसको मैं यूज़ कर सकता हूँ। बहुत सारे और भी बहुत रेजोल्यूशन है, तो आप यहाँ से कीप चेंज करेंगे तो वो चेंज हो जाएगा। तो ये था desktop के ऊपर डेमो वीडियो मेरा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ थैंक यू.